मैंने राजनीति 1977 में पहली बार सीखी थी। मैं गया था, चंद्रशेखर हमारे शहर में आए थे जो आपने ज़िक्र किया। मम्मी ने कोई पंद्रह सोलह रुपए दिए थे बाज़ार में पैसा ले जाने के लिए। चंद्रशेखर की स्पीच पढ़ के मुझे लगा देश बदलेगा और मैंने वो सारे सोलह रुपए उनकी चादर में डाल दिए। इतनी उम्मीदें थीं।
हेलो दोस्तों, मैं आपकी दोस्त एंड होस्ट बन्ना ठाकुर। पुरानी पीढ़ी के साथ पुराना नेता, नई पीढ़ी के साथ नया नेता, युवा पीढ़ी के साथ युवा नेता। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं योगेंद्र यादव के बारे में। दोस्तों, किसानों का मुद्दा हो या युवाओं का मुद्दा, या फिर अन्ना आंदोलन, या फिर केजरीवाल की सरकार का मुद्दा, हर किसी के आंदोलन में भाग लेने वाले Yogendra yadav का जन्म 5 सितंबर उन्नीस में रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट साहनवास गांव हरियाणा में हुआ था। इनके पिता का नाम देवेंद्र सिंह है। वे भी एक इकोनॉमिक्स प्रोफेसर रह चुके हैं। इनकी पत्नी का नाम मधुलिका बनर्जी है, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। इनका एक बेटा जिसका नाम सहज किशन है। इनके दादाजी भी स्कूल में टीचर थे। जब हिंदू मुस्लिम दंगों में एक स्कूल को बचाने के लिए कुछ मुस्लिम लड़कों द्वारा इनकी हत्या कर दी गई थी, तो आपको जानकर हैरानी होगी, इनके पिताजी ने इनका नाम सलीम रख दिया, क्योंकि वे धर्मनिरपेक्ष देश मानते थे। लेकिन स्कूल के बच्चे जब उनको चिढ़ाते थे तो उन्होंने अपना नाम बदल के जोगेंद्र रख लिया। अब बात करते हैं इनके कैरियर के बारे में। Yogendra yadav लोकनीति के फाउंडर हैं, जो कि इलेक्शन के सर्वे करवाता है। ऐसी ही एक संस्था सी एस डी एस के भी फाउंडर्स रह चुके हैं। यह भी एक सर्वे करवाता है। Yogendra yadav लोगों की नज़रों में तब आए जब 2011 में अन्ना आंदोलन में अरविंद केजरीवाल और Yogendra yadav की नीतियों के चलते अन्ना जी को आगे रखते हुए लोकपाल बिल का इंडियन अगेंस्ट करप्शन को आगाज़ किया। यह आंदोलन बड़ा था और इसका समर्थन भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में दिया गया। यह मूवमेंट ख़त्म होने के बाद Yogendra yadav और अरविंद केजरीवाल ने अपनी पार्टी आम आदमी पार्टी बनाई।
जिसमें अरविंद केजरीवाल को आगे कर दिया गया और पीछे की रणनीति योगेंद्र यादव बनाते थे। दिल्ली इलेक्शन में नई पार्टी ने 28 सीट जीत ली, लेकिन किसी भी पार्टी में हाथ नहीं मिलाया और किसी भी पार्टी की सरकार नहीं बनी। इस बात से जनता नाराज़ होना शुरू हो गई। लेकिन दूसरे इलेक्शन में फिर से योगेंद्र यादव ने नेतृत्व में 2013 में इलेक्शंस हुआ और आम आदमी पार्टी को 70 में से 67 सीट्स मिली। आम आदमी पार्टी की फूट की कहानी। अब हम बात करेंगे आम आदमी पार्टी की फूट 2014 में इलेक्शन में ही पड़ गई थी, जब आम आदमी पार्टी पूरे देश में अपने कैंडिडेट्स उतारे तो अरविंद केजरीवाल मोदी के खिलाफ वाराणसी से लड़े और योगेंद्र यादव गुरुग्राम से दोनों सीट्स में आम आदमी पार्टी को भारी नुकसान हुआ। पूरे देश में कोई ज़्यादा समर्थन नहीं मिला, इससे केजरीवाल का मनोबल गिरने लगा। तब योगेंद्र यादव ने ही आम आदमी पार्टी को संभाला और रिजल्ट्स 2015 में दिल्ली के 67 सीट से मिला। योगेंद्र यादव का कद बढ़ने से कुछ नेता परेशान हो गए और केजरीवाल ने कुछ ऐसे नेता का अपने पार्टी में लेना शुरू कर दिया जिसका योगेंद्र यादव ने विरोध किया। विरोध इतना ज़्यादा हो गया कि इन्होंने अपनी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और परिणाम स्वरूप एक साथी को पीटते हुए ऑफिस से बाहर कर दिया और इन्हें भी पूरी तरह से बेइज्जत बेइज्जती करके इनको पार्टी से बाहर कर दिया। फिर उदय हुआ swaraj India Party का। swaraj India Party ही एक ऐसी पार्टी है जो किसानों के मुद्दे, युवाओं के मुद्दे और महिलाओं के मुद्दे उठाती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।